Israel के खिलाफ नई मुसीबत, पूरी इनसाइड स्टोरी इस एक तस्वीर में है। ये तस्वीर बताती है कि Ismail Haniyeh का बदला लेने के लिए कैसे आतंकी की फैमिली प्लानिंग शुरू हो सकती है। ये तस्वीर बताती है कि Israel के विरुद्ध शिया और सुन्नी संगठन आपसी मतभेद भुलाकर एक हो सकते हैं और ये एकता मिडल ईस्ट की शांति के लिए घातक हो सकती है। ये तस्वीर hamas chief Ismail Haniyeh की हत्या से पहले 30 जुलाई की है। तब Ismail Haniyeh Iran के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियन के शपथ समारोह में शामिल हुआ था। अब Ismail Haniyeh के साथ जो चेहरे दिखाई दे रहे हैं उन पर नजर डालिए। सबसे बाईं ओर हूती नेता मोहम्मद अब्दुल सलाम दिखाई दे रहा है। उसके बगल में Hezbollah का डिप्टी चीफ नसीम कासिम बैठा हुआ है और इन्हीं के साथ इस्लामिक जिहाद मूवमेंट का नेता जायद अल नाखालाह दिखाई दे रहा है। इन्हीं के साथ दिखाई दे रहा है Ismail Haniyeh. इस तस्वीर के कुछ घंटे बाद ही हानिया खुद एक तस्वीर बन गया। माना जा रहा है कि Israel ने आधी रात 2 बजे उस मकान को ही उड़ा दिया जहां हानिया Iran का मेहमान बनकर बैठा हुआ था। और Israel के ऑपरेशन हानिया के बाद हूती, Hezbollah, इस्लामिक जिहाद मूवमेंट और हमास ने बदला लेने की धमकी दी है। ये सभी अलग अलग आतंकी संगठन हैं जो शिया सुन्नी आधार पर बटे हुए हैं, लेकिन Israel के खिलाफ एक हो गए हैं। Israel से लड़ रहा हमास एक सुन्नी इस्लामिक संगठन है। इस्लामिक जिहाद मूवमेंट भी एक कट्टर सुन्नी संगठन है। वहीं Hezbollah शिया चरमपंथी संगठन है, जबकि हूती यमन का एक शिया मिलिशिया ग्रुप है। इनके अलावा सुन्नी मुस्लिम संगठन मुस्लिम ब्रदरहुड भी है जो खुलकर हमास का समर्थन करता है। और खुद Israel को डर है कि मुस्लिम ब्रदरहुड भी हमास नेता Ismail Haniyeh का बदला लेने के लिए मिडल ईस्ट की जंग में खुले तौर पर कूद सकता है। ध्यान देने वाली बात यह भी है कि शिया सुन्नी संगठन में बटे ये आतंकी संगठन Iran में इकट्ठा हुए थे। वो Iran जो खुद बाहुल देश है, फिर भी सुन्नी बाहुल फिलिस्तीन का खुलकर समर्थन करता है, क्योंकि इसके पीछे Iran के अपने हित हैं और Israel के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर लड़ने के लिए उसे फिलिस्तीन और फिलिस्तीन समर्थक चरमपंथी संगठनों की जरूरत है। और मौत से पहले Ismail Haniyeh की तस्वीर इसी बात की गवाही है।